Radio Hindustan.
Vande Mataram radio Hindustan, RJ Rajni लेकर आई आपके लिए Radio Kahani UPKAAR. रामाशंकर की कार जैसे ही सोसाइटी के गेट में घुसी, गार्ड ने उन्हें रोककर कहा, साहब, यह महाशय आपके नाम और पते की चिट्ठी लेकर ना जाने कब से भटक रहे हैं। रामाशंकर ने चिट्ठी लेकर देखा, नाम और पता तो उन्हीं का था, पर जब उन्होंने चिट्ठी लाने वाले की और देखा तो उसे पहचान नहीं पाए। चिट्ठी एक बहुत थके से बुजुर्ग लेकर आए थे। उनके साथ बीमार सा लड़का भी था। उन्हें देखकर रामाशंकर को तरस आ गया। शायद बहुत देर से वे घर तलाश रहे थे। उन्हें अपने घर लाकर कहा, पहले तो आप बैठ जाइए। इसके बाद नौकर को आवाज़ लगाई, रामू, इन्हें पानी पिलाओ। पानी पीकर बुजुर्ग ने थोड़ी राहत महसूस की तो रमाशंकर ने पूछा, अब बताइए, किससे मिलना है? तुम्हारे बाबा देवकुमार जी ने भेजा है, बहुत दयालु है वह। मेरे इस बच्चे की हालत बहुत ख़राब है। गांव में इलाज नहीं हो पा रहा था। किसी सरकारी अस्पताल में इसे भर्ती करवा दो बेटा, जान बच जाए इसकी। इकलौता बच्चा है। इतना कहते ही बुजुर्ग का गला रुक गया। रामाशंकर ने उन्हें गेस्ट हाउस में ठहराया। पत्नी से कहकर खाने का इंतज़ाम करवा दिया। अगले दिन फैमिली डॉक्टर को बुलाकर सारी जांच करवाकर इलाज शुरू करवा दिया। बुजुर्ग कहते रहे कि किसी सरकारी अस्पताल में करवा दो, पर रमाशंकर ने उसकी एक नहीं सुनी। बच्चे का पूरा इलाज अच्छी तरह से करवा दिया। बच्चे के ठीक होने पर बुजुर्ग गांव जाने लगे तो रमाशंकर को तमाम दुआएं दी। रामाशंकर ने दिलासा देते हुए एक चिट्ठी देकर कहा, इसे पिताजी को दे दीजिएगा। गांव पहुंचकर देवकुमार जी को वह चिट्ठी देकर बुजुर्ग बहुत तारीफ करने लगा। आपका बेटा तो देवता है, कितना ध्यान रखा हमारा, अपने घर में रखकर इलाज करवाया। देवकुमार चिट्ठी पढ़कर दंग रह गए। उसमें लिखा था, अब आपका बेटा इस पते पर नहीं रहता, कुछ समय पहले ही मैं यहाँ रहने आया हूँ, पर मुझे भी आप अपना ही बेटा समझें। इसमें इन्हें कुछ मत बताइएगा। आपकी वजह से मुझे इन अतिथि देवता से जितना आशीर्वाद और दुआएं मिली हैं, उस उपकार के लिए मैं आपका सदैव आभारी रहूँगा। आपका रमाशंकर। देवकुमार सोचने लगे, आज भी दुनिया में इस तरह के लोग रहते हैं क्या? मित्रों, जितना हो सके समाज में किसी ज़रूरतमंद की सेवा कीजिए। ना जाने किसकी दुआ हमें कब लग जाए और हमारे कब काम आ जाए। बने रहे हमारे साथ Radio Hindustan पर। सबको सिखाएं पेड़ लगाएं, सबको सिखाएं जल बचाएं।
Radio Hindustan.